नमस्ते भाईर बेहनों आप सबको मेरा कोटी कोटी परणाम आज में आपको 31 अध्याई शुनारे हो सुनना लाइक करना सस्काइब करना बोलो कृष्ण भगवान की जय हो बोलो लख्षमिनारण भगवान की जय हो और आज का अध्याई है बहुत अच्छा अध्याई है सुनना कपिल डेव जी द्वारा नरग यातना और जीव की इस्तिति का वित्रांत सुनाना भगवान कपिल डेव जी बोले हे माता जो मनुष्य सिरीहरी इस मरण में मन नहीं लगाते हैं जो मनुष्य सिरीहरी के चरणों में मन नहीं लगाते हैं और बुरे कर्मों के उत्रीत सुब कार्यों को नहीं करते हैं उनकी दसा ऐसी होती है उनकी दसा ऐसी ही होती है सुनो पुन्हों वे 84 लाग योनियों में भर्मन करने के बाद उन्हें मनुष्य देहें प्राप्त होती है जो अच्छे कर्मों में मन नहीं लगाते हैं सुब कर्मों में मन नहीं लगाते हैं वो 84 लाग योनियों में भर्मन करने के बाद मनुषय देह की प्राप्ति होती है परम्तु जब वो मनुषय भी बन जाते हैं मनुषय देह में जनम भी ले लेते हैं तब वे लोग काने होते हैं, खुबड़े होते हैं, रोगी होते हैं अंधे और धरिद्र भी कुरूप भी आदि होकर इतने सारी चीजें होकर जगत में भूछ से दुख भोगते हैं। जो मनुश्य जगत में सुन्दर और धर्मात्मा नितिग्य धनवान और हरी भक्त दिखाई दिये। उनके विशे में यह जानना चाहिए कि उन्होंने स्वर्ग से लोटकर जगत में जनम दिया है। हे माता इस तरह ग्यानी लोगों को स्वर्ग तथा नर्ग से लोटकर आने वाले मनुश्यों को पत्यक्षे। इस तरह हम लोग समझ जाते हैं कौन अच्छा है कौन कैसे है सबके बारे में पता नहीं चलता है लेकिन जो मनुश्यों ज्यानी होते हैं इस तरह ज्यानी लोगों को स्वर्ग तथा नर्ग से लोड़कर आने वाले मनुसे को पर्ट्यक्ष देकर सब हाल मालूम हो जाता है। जिस व्यक्ति के पाप और पुन्य दोनों कर्म बराबर हैं वह अपने कर्मों का फल भोगने के बाद पुन्य मनुसे योनी को पाता है। बोलो किष्ण भगवान के जय हो। जिस व्यक्ति का केवल पुन्य ही होता है पाप नहीं होता है। मर्णे के उपरांद वह देवता या गंधरों का देह प्राप्त कर देवलोक या श्वर्ग लोक में वास करते हैं। बोलो किस्म भगवान की जय हो ये माता शिरी हरी भगवान की मर्जी सी ये जीव देवता या मनुसे शूकर या कुता जिस किसी योनी में जनम लेता है वह सदा उसी में बने रहने की इच्छा करता है जिस भी योनी में भगवान उसे जनम देंगे वह उसी योनी में रहना चाहता है शिरी हरी की किरपा के बिना उसका मन जगत से वेरागय नहीं होता जिस देह को भी देदे भगवान उसी में खुश है जिसे देह को पराणी अपना जानकर पौसता रहता नहीं है किसी एक रहता ही नहींहीं है शतोगुणी रजोगुणी एवं तमोगुणी ये तीन तरह के शुभाव होते हैं जिस पराणी को रजोगुणी अधिक होता है वे राजशी कर्म करने के बाद सत्य लोग को जाता है तमोगुणी वाले तमोगुण अधिक होने से पाप करने वाला ज्योती पाता लोग में दुख पहुँचकर पाता लोग में पहुँचकर नरग के दुख भोगता है पुलो क उन्हें शुब कर्मों द्वारा देव लोग को पा लेता है, हे माता जब तप और दान आदि शुब कर्मों को भी राजसी, तामसी और सात्वे की इन तीन तरहे का जानना चाहिए, अतेव शबी पराणियों की गती भी तीन की तरहे की होती है, जैसा जिसका सुबाव होता है, जैसा जिसका सुबाव होता है, वेसे ही कर्म में उसका मन लगता है, अपने सुबाव के अनकूल कर्म करके यह पराणियों जगत में बारम बार जनम लेता है, और दुख सुक भोगता है, बोलो किश्म भगवान की जैहो, इस तरह उसे जनम बरन से मुक्ति प्राक्ति नहीं होती है, कुमे से जल निकालने की जहत की तरहे जीव की भी भाति गति जाननी चाहिए, जैसे कुमे से जल निकालने की रहत की तरहे जीव की भी गति जाननी चाहिए, वह एक देह को त्याकर अपने शुब कर्मों को भूगने के बाद अन्य देह में पर्वेश कर जाता है, शिरी कपिल देव जी ने इस परकार वचन सुनकर देव दोटी ने कहा, हे पर्वो, हे पर्वो, जब यह इस्थती है, तब तो जीव का इस संसार में किसी भी परकार नहीं हो सकता है, कपिल देव जी बोले, हे माता, अब मैं इस जरम मरण से छुटने का सरल उपाय कहता हूँ, ध्यान से सुनो, सत्य बोलना, आचार से रहना, सब जीव की रक्षा करना, पर्योजन बिना अधिक न बोलना, जितना जरुत होती है, उतना ही बोलना चाहिए, उससे ज़्यादा कभी नहीं बोलना चाहिए, बुद्धी को नश्टन होने देना, अपने दिमाग को नश्ट मत होने देना, बुरी संगत था बुरे कर्मों से दूर रहना, बुरी संगत वाले लोगों से भी दूर रहना, अगर हम बुरी संगत वाले लोगों के साथ दो दिन चार दिन पेर के, हम उनकी बात को सुनते हैं, तो एक ज़्यादा बात नहीं सुनेंगे तो एक दो बात तो उनकी जरूर हमारे दिल में भी आएगी यह हमेशा भार भार यही बोलता है सुभएवी स्याम को भी एसलिए कभी भी पुरी संगत वाले लोगों के साथ मत बैठो बुरे कर्मों से दूर रहना अपनी चित को सदे प्रसं रखना अपने मन को हमेशा प्रस्ण रखना दुखी मत रखना दुखी रखने से क्या हो जा नहीं होगा צो किन हो यका अधिय फुस रहना चाहिए किसी के धन को देकर किसी के धन को देकर डाहा ना करना इसाहर रालँ somehow सुब कर्मों द्वारा समसार में सुवयस कामना किसी पर क्रोधना करना धर्म पूरक कमाई होई आई से अपना जीवन प्यतीत करना बोलो किश्म भगवान की देगो श्री नारण के चरणों में भक्ती रखना सब काम करना श्री नारण के भक्ती जरूर करना और कोई अच्छा काम करो कोई भी काम करो पहले भगवान का मान दो और बिना भगवान की मर्जी से हम हिली भी नहीं सकते हैं अगर भगवान की मर्जी नहीं होगे तो हम यहीं पे रह किसी जीव को कश्ट न पहुचाना पर इस्त्री को माता के तुल्य मानना चाहिए किसी भी इस्त्री को अपनी माता बहन समझना चाहिए सादू संतियम ब्रहामनों की शिवा करना, अच्छी बुरी सबी बातों को भगवान की इच्छा समझना, तथा अपने धर्म. अच्छी बातें हो या बुरी बातें हो सब भवान पे छोड़ो भगवान की इच्छाए तथा अपने कर्म यम अपने धर्म यम कर्म पर ग्रिड रहना इन बातों को इन बातों को जो प्राणी मनुस्य देह पाकर करता है इन बातों को जो मनुस्य देह को पाकर करता है मनुष्य दियों को पाकर करेगा कि भई अपने धर्म पे रहना कि मुझे यहां नहीं जाना यहां नहीं खाना यह नहीं करना वह ही मनुष्य है वह है आवगमन से छोड़कर भाव सागर से पार उतर जाता है हे माता यह सब गुण सत्संग तथा कथा पुरान सुने भावत गीता सुने गीता पुरान सुने बिना प्राप्त कि यह नहीं होते हैं जब तक हम भावत नहीं सुनेंगे स्रीमत भावत पुरान नहीं सुनेंगे सत्संग में नहीं जाएंगे भजन में नहीं जाएंगे तब तक हमारे मन में भी कुछ अच्छी बाते नहीं आएगी घर में बैठे बैठे दो चार बात अच्छी आएगी फिर वोई जो सुबह सोच था फिर वोई आएगा अथे मनुश्यों को चहिए कि वे शादो संत महात्मा तथा ज्यानी जनों का सतसं करीम बोलो कुष्म भगवान की चैहो बोलो लक्षिन नार्यम भगवान की चैहो हुआ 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 है